आज हम MACHIAVELLI के मानव स्वभाव के बारे में चर्चा करेंगे। मानव समाज का जो भी अध्ययन MACHIAVELLI ने किया, उसकी गहरी छाप उसके राजनीतिक दर्शन पर पड़ी। MACHIAVELLI की धारणा थी कि मनुष्य जन्म से ही बुरा होता है, अपनी स्वभावगत दुष्टता के कारण ही वह अधोगति को प्राप्त होता है। मनुष्य प्रकृति से घोर स्वार्थी एवं दुष्ट होता है। वह दुर्बलता, मूर्खता एवं धृष्टता का मिश्रण है। वह प्रकृति का ऐसा खिलौना है जिसे चाहकर साधा जा सकता है और अवसर अनुकूल निर्णय ले सकता है। MACHIAVELLI का विश्वास था कि मानव की स्वार्थ भावना और उसका अहंकार उसके सारे क्रियाकलापों के मूल में है। वह विभिन्न कमजोरियों से ग्रस्त है और सद्गुण तथा परोपकार जैसी बातों से अपरिचित है। प्रिंस में बहुत वृद्ध शत्रु अध्याय में उसने लिखा है कि सामान्यतः मनुष्य के बारे में ये कहा जा सकता है कि वह कृतघ्न, चलायमान, मिथ्यावादी, डरपोक और स्वार्थ लिप्सु होते हैं। वे तभी तक आपके बने रहते हैं जब तक कि सफलता आपके पास है। वे तभी तक आपके लिए अपना रक्त, संपत्ति, जीवन आदि का बलिदान करने के लिए प्रस्तुत रहेंगे जब तक वास्तव में ऐसे बलिदानों की आवश्यकता दूर रहती है। लेकिन जैसे ही ये आवश्यकता निकट आती है, वे आपके विरुद्ध विद्रोह कर लेते हैं। मनुष्य उसी समय तक किसी से प्रेम करते हैं जब तक उनका स्वार्थ सिद्ध होता है, लेकिन जब वे अपनी कोई स्वार्थ सिद्धि नहीं देखते तो वे विद्रोह कर देते हैं। MACHIAVELLI का कहना था कि कार्य करने की प्रेरणा और उत्तेजना मनुष्य को स्वार्थपरता से ही मिलती है। मनुष्य एक पशु के समान है जिसमें अंतर्निहित अच्छाई नाम मात्र की भी नहीं है। भय, शक्ति, अभिमान और स्वार्थ ही उसकी प्रेरक शक्ति है। जब कभी मनुष्य को स्वविवेक से कार्य करने की स्वतंत्रता दे दी जाती है, तभी अव्यवस्था फैल जाती है, क्योंकि व्यवहार में वह धोखेबाज और चित्त से अस्थिर है। भय के कारण वह दूसरों से प्रेम करता है, अपने लाभ के लिए स्वांग रचाता है तथा पाखंडी बनता है। विलासी होने के कारण वह आराम प्रिय है। आशा लगाए हुए प्रत्येक व्यक्ति उस दिन की इंतजारी करता है जब बाप मरता है और बैल बंटते हैं। MACHIAVELLI का यह वाक्य बड़ा प्रसिद्ध है कि मनुष्य पिता की मृत्यु का दुख आसानी से भूल जाते हैं, पर पितृधन की हानि नहीं भूलते हैं। कपट, वासना और स्वार्थ से भरा व्यक्ति अपने लिए ही बुने गए जाल में छटपटाता हुआ मर जाता है। इतिहास बताता है कि मनुष्य अंत में सदैव ऊपर से नीचे की ओर ही गिरा है और वह दिन दूर नहीं जब मनुष्य का पापी जीवन सदा के लिए मिट जाएगा। मनुष्य के MACHIAVELLI के अनुसार संपत्ति की आकांक्षा मनुष्य कार्यों की शक्तिशाली प्रेरक है। मनुष्य अपनी आशाओं की अपरिमितता के कारण ही अपराध कर बैठते हैं। कुछ धन प्राप्त करने की स्वाभाविक इच्छा की सदैव ही पूर्ति नहीं हो सकती। प्रत्येक मनुष्य चाहता है कि संसार की सर्वोच्च वस्तु उसी के जीवन के लिए हो। इसी उद्देश्य से प्रेरित होकर वह निरंतर प्रतिस्पर्धा और संघर्ष में लगा रहता है।
मानव स्वभाव की इसी धारणा के आधार पर MACHIAVELLI कहता है कि एक राजनीतिज्ञ को मानव की इस स्वार्थ भावना को ध्यान में रखना चाहिए और राज्य को चाहिए कि वह एक मनुष्य को दूसरे मनुष्य के आक्रमण से बचाए। MACHIAVELLI के अनुसार प्रेम और भय दो विशेष शक्तियाँ हैं जिनके द्वारा मनुष्य से कुछ भी काम निकाला जा सकता है। जो शासक प्रिय होगा उसका दूसरों पर अच्छा प्रभाव पड़ेगा। जो शासक भयंकर होगा जनता उसकी आज्ञा तुरंत ही मानेगी। प्रेम और भय ये दो शक्तियाँ मनुष्य को वश में कर सकती हैं, किंतु राजा के लिए भय का सहारा लेना ही अधिक श्रेष्ठ है। MACHIAVELLI की मानव संबंधी धारणा का सेभाइन ने इस प्रकार चित्रण किया है। MACHIAVELLI ने राजनीति के संबंध में जो कुछ कहा उसके मूल में एक विशिष्ट धारणा कार्य कर रही है। यह धारणा यह है कि मानव प्रकृति मूलतः स्वार्थी है। राजनेता के प्रेरक उद्देश्य सदैव अहंकारी होने चाहिए। जनसाधारण सदैव सुरक्षा चाहता है और शासक शक्ति। शासन की स्थापना का उद्देश्य यह है कि व्यक्ति कमजोर होता है, वह दूसरे व्यक्तियों के अतिक्रमण से अपनी रक्षा नहीं कर सकता। उसकी रक्षा के लिए राज्य की आवश्यकता होती है। मनुष्य की प्रकृति बहुत अधिक आक्रमणकारी और अर्जनशील है। मनुष्य के पास जो कुछ होता है वे उसे अपने पास रखना चाहते हैं और उससे अधिक का अर्जन करना चाहता है। मनुष्य की इच्छा पर कोई नियंत्रण नहीं है, उन पर एकमात्र नियंत्रण प्राकृतिक दुर्बलता का ही है। फलतः मनुष्य सदैव ही संघर्ष और प्रतियोगिता की स्थिति में रहते हैं। यदि इस संघर्ष और प्रतियोगिता पर विधि का अंकुश न हो तो समाज में अराजकता फैल जाती है। शासक की शक्ति अराजकता की संभावना पर और इस धारणा पर है कि शक्तिशाली शासक होने पर ही सुरक्षा कायम रह सकती है, आधारित है। मानव स्वभाव संबंधी विचारों का निष्कर्ष। पहला है, MACHIAVELLI का मानव प्रेरणाओं से संबंधित उपरोक्त सिद्धांत प्लेटो और अरस्तु द्वारा प्रतिपादित या अन्य सिद्धांत जो राज्य का जन्म मनुष्य के स्वाभाविक सामाजिक विकास को देखते हैं खंडन करता है। दूसरा, बुद्धिमान शासक को यह मानकर चलना चाहिए कि मनुष्य की प्रेरक शक्तियां जिन पर वह भरोसा रख सकता है स्वयं अहंकार और स्वार्थ है, वे नैतिक और परमार्थपूर्ण नहीं है। अतः शासक को सदैव इतना शक्तिशाली बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए कि वह प्रजाजनों को सुरक्षा प्रदान कर सके। तीसरा है, राजनीति और नैतिकता का गठबंधन अव्यवहारिक और उपहासप्रद है। मनुष्य जन्म से ही स्वार्थी तथा धर्म की अपेक्षा पाप की ओर प्रवृत्त है। वह विवश किए जाने पर ही अच्छाई का कोई कार्य कर सकता है। अतः यह बुद्धिहीनता और अराजनीतिकता होगी कि शासक ऐसे मनुष्य के नैतिक या सामाजिक सद्गुण रूपी बहुरूपीन पर विश्वास करे। शासक की आदर्श स्थिति यह है कि वह प्रजाजन से प्रेम भी करे और उसे डराते भी रहे।
अब हम देखेंगे MACHIAVELLI के धर्म और नैतिकता संबंधी विचार। अमूमन इस पर भी क्वेश्चन पूछा जाता है। राजनीतिक दर्शन में MACHIAVELLI ने ही सर्वप्रथम राजनीति को धर्म एवं नैतिकता से पृथक रखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। यही विचार उसे मध्यकाल से पूर्ण रूप से विलग करता है। उसने राजनीतिक हित को नैतिकता से पृथक किया है। इस मामले में वह अरस्तु के अधिक निकट है। मर्सिलियो की भांति MACHIAVELLI भी पोप शाही को इटली की फूट का कारण मानता था। धर्म लौकिक मामलों में कितना उपयोगी होता है, इस संबंध में भी मार्सलियो पेडवा और MACHIAVELLI के विचार प्राय एक से हैं। MACHIAVELLI की धर्मनिरपेक्षता मार्सलियो की धर्मनिरपेक्षता से आगे बढ़ी हुई है। MACHIAVELLI धार्मिक पचड़ों से बिल्कुल मुक्त है। मार्सिलियो ईश्वरीय धर्म के मानव स्वभाव संबंधी वैधता के सिद्धांत और ईश्वरीय नियम के विश्वास को नहीं छोड़ सका, जबकि MACHIAVELLI ईसाई धर्म की मान्यताओं का विरोध करते हुए इस बात से इनकार करता है कि मनुष्य का कोई अति प्राकृतिक या दैवी लक्षण है। MACHIAVELLI ने मार्सिलियो की निंदा इसलिए की कि वे परलोक संबंधी हैं। उसने ईसाई सद्गुणी को चरित्र को कमजोर बनाने वाला बताया और प्राचीन कालीन धर्मों को ईसाई धर्म की तुलना में अधिक तेजस्वी स्वीकार किया। MACHIAVELLI का मानना है कि हमारा धर्म विनम्रता, निम्नता और सांसारिक लक्षणों के प्रति उदासीनता को उच्चतम सुख मानता है। इसके विपरीत दूसरा धर्म आत्मा के गौरव, शरीर की शक्ति तथा अन्य ऐसे गुणों में है जो आदमी को बलवान बनाता है, सर्वोच्चशीलता की कल्पना करता है। उनका ख्याल है कि इन सिद्धांतों के कारण मनुष्य कायर हो गए हैं और दुष्ट आदमी उन्हें आसानी से अपने काबू में कर लेते हैं। धर्म भीरु मनुष्य हमेशा स्वर्ग की लालसा में लगे रहते हैं। वे चोट सह लेते हैं लेकिन बदला नहीं लेते। अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए समस्त साधनों का प्रयोग किया है, चाहे वे साधन नैतिक हो या अनैतिक। अपने नैतिकता को व्यक्तिगत नैतिकता और जन नैतिकता, इन दो वर्गों में MACHIAVELLI ने बांटा है। व्यक्तिगत नैतिकता में शासक के दृष्टिकोण और मापदंड को रखा गया है। जन नैतिकता के बारे में उसने कहा है कि जनता का कल्याण इसी में है कि वे अपने शासक की आज्ञाओं का पालन करें। उसके अनुसार शासक स्वतंत्र है, उस पर कोई नियंत्रण नहीं है और न ही वह नैतिकता के किसी संबंध से बंधा हुआ है। अपनी शक्ति और प्रभाव के विस्तार में जो उपयुक्त हो, सहायक हो, वह सब न्याय और नैतिक है। वह राज्य के लिए अपने को एकीकृत करने और शक्तिशाली बनाने की दृष्टि से प्रयुक्त होने वाले साधनों की नैतिकता पर कोई ध्यान न देकर केवल इस बात पर ध्यान देता है कि वे उद्देश्यों की पूर्ति में सफलतादायक है नहीं। MACHIAVELLI का मानना है कि राजा तो राज्य की सुरक्षा की चिंता रखनी चाहिए, साधन तो हमेशा आदरणीय ही माने जाएंगे, सामान्यतः उनकी प्रशंसा ही की जाएगी। राजा का काम आम खाना है, गुठलियां गिनना नहीं है। इसका इसलिए उसका उद्देश्य यही होना चाहिए कि अपने काम में अपने नैतिक या अनैतिक साधनों का प्रयोग करके सफलता प्राप्त कर ली जाए।
MACHIAVELLI द्वारा चिन्हित आदर्श नरेश का यही दृष्टिकोण है कि न कोई चीज़ अच्छी है और न ही कोई चीज़ बुरी है। जरूरत जरूरत पर जो काम दे और फल दे वही चीज़ सबसे अच्छी है। राज सत्ता को बनाए रखने के लिए शासक साम दाम दंड भेद, बेईमानी, हत्या, प्रवंचना, आडंबर आदि किसी भी उपयोग का सहारा कर सकता है। सच्चा राजा वही है जो शक्ति, धोखा और पक्षपात लेकर चले। राजा शेर की तरह शक्तिशाली हो और लोमड़ी की तरह चालाक हो। उसकी इस नीति को व्याघ्र लोमड़ी, लॉयन एंड फॉक्स थ्योरी कहा जाता है। MACHIAVELLI के अनुसार पाप, पुण्य, धर्म, अधर्म, लोक परलोक, अच्छा बुरा, शत्रु मित्र आदि के विचार डरपोक मनुष्य के लिए है। राजा को इनका दास नहीं होना चाहिए। राजा को सदैव यह सीखना चाहिए कि उससे श्रेष्ठ नहीं बनना है और बेईमानी, धोखेबाजी, छल कपट, अवसरवादिता, हत्या, चोरी, डकैती आदि इसके कुशल शस्त्र। इन विचारों के पीछे MACHIAVELLI की धारणा यही है कि राज्य की सुरक्षा और कल्याण सर्वोपरि है, अतः इस मार्ग में नैतिक विचार बाधक रूप में सामने नहीं आने चाहिए। साध्यों की प्राप्ति हेतु साधनों की नैतिकता के चक्कर में पड़ना मूर्खता है। MACHIAVELLI के राज्य पर विचार। राज्य की उत्पत्ति एवं प्रक्रिया। MACHIAVELLI की राज्य संबंधी कल्पना अरस्तु से भिन्न है। अरस्तु राज्य को प्राकृतिक संस्था मानता है, जबकि MACHIAVELLI मानवकृत। उसका विचार है कि राज्य एक कृत्रिम संस्था है जिसे मनुष्य ने अपनी असुविधा को दूर करने के लिए बनाया है। वह राज्य के आविर्भाव का कारण मनुष्य का स्वार्थ मानता है और इसी कारण राज्य की प्रमुख विशेषता उसका निरंतर विस्तार है। MACHIAVELLI नगर राज्य की अपेक्षा निरंतर विकासशील रोमन साम्राज्य का उपासक था। राज्य की उत्पत्ति संबंधी MACHIAVELLI का विचार हाब्स से मिलता जुलता है, क्योंकि राज्य की उत्पत्ति से पूर्व हाब्स के समान ही वह मानवीय दशा को अत्यंत स्वार्थी और शोचनीय मानता है, जिसकी समाप्ति के लिए अंत में लोगों को यही ठीक समझा कि उचित व्यवस्था वाले किसी अधिकारी की नियुक्ति कर दी जाए। जब सामान्य हित और कल्याण की इस भावना से हितों का संयुक्तिकरण हो गया तो राज्य की उत्पत्ति हुई। स्वार्थ को राज्य की उत्पत्ति का आधार बताते हुए MACHIAVELLI यह भी स्वीकार करता है कि राज्य की स्थापना असभ्य जातियों का संगठन करने के लिए हुई। इस तरह वह स्वार्थ के अतिरिक्त स्पष्टतः यह भी बतलाना चाहता है कि राज्य की उत्पत्ति ईश्वरीय न होकर समाज के बल का परिणाम है। मन, मनुष्य की धृष्टता और स्वार्थपरता को सीमित एवं नियंत्रित करने के लिए बलशाली बाह्य व्यक्ति की आवश्यकता होती है, जो राज्य द्वारा पूरी की जाती है। अरस्तु की भांति MACHIAVELLI राज्य को अन्य सभी संस्थाओं से उच्चतर संस्थान प्रदान करता है। समस्त संस्थान राज्य के प्रति उत्तरदायी हैं, जबकि राज्य किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं है। मनुष्य का सर्वोच्च कल्याण राज्य के अतिरिक्त कोई और संस्था नहीं कर सकती। मनुष्य जब अपने व्यक्तित्व को राज्य में विलीन कर देता है तभी वह राज्य के अस्तित्व को बनाए रखने में सफल होता है और राज्य के अस्तित्व से उसका सर्वोन्मुखी विकास होता है।
व्यक्ति का यह कर्तव्य है कि राज्य के हितों के सामने अपने हितों की चिंता न करे। राज्य में जितने भी व्यक्ति समुदाय होते हैं उनका भी यही कार्य है। MACHIAVELLI ने भौतिक शक्ति एवं छल कपट क्राफ्ट माना है, इसके बिना राज्य की वृद्धि नहीं हो सकती। राज्य किसी प्रकार के नैतिक आचरणों में बंधा हुआ नहीं है, उसके लिए सभी कार्य नैतिक हैं जो उद्देश्य की प्राप्ति में सहायक होते हैं। वह राज्य को दो भागों में विभाजित करता है, पहला है स्वस्थ राज्य, दूसरा अस्वस्थ राज्य। स्वस्थ राज्य युद्धशील होता है और निरंतर संघर्ष में लगा रहता है। यह राज्य एकता का प्रतीक होता है क्योंकि लघु स्वार्थों के लिए उसके निवासी परस्पर लड़ते झगड़ते नहीं हैं। स्वस्थ राज्य तेजस्वी और गतिशील होता है। अस्वस्थ राज्य शिथिल होता है, जिसमें व्यक्ति अपने छोटे-छोटे स्वार्थों के लिए संघर्षरत रहते हैं, उन्हें राज्य की एकता और संगठन की कोई चिंता नहीं होती। MACHIAVELLI ने अपने सुप्रसिद्ध ग्रंथ आदर्श राज्य के बारे में विचार व्यक्त किए हैं। MACHIAVELLI का आदर्श राजा वह है जो किन्हीं भी उपायों से राज्य की शक्ति, सम्मान और प्रतिष्ठा को बढ़ाता है, जो राज्य का निरंतर विस्तार कर उसे सम्मान की चोटी पर पहुंचाता है। उन्होंने बताया कि मनुष्य मानवता और पशुओं के अंशों से मिलकर बनता है, अतः राजा को इन दोनों मनुष्य और पशु के साथ व्यवहार करने के उपायों का ज्ञान होना चाहिए। लोमड़ी की चालाकी और शेर की शूरता रखते हुए राजा को अपने उद्देश्यों पर बढ़ते रहना चाहिए। उसने एन केन प्रकारेण अपना कार्य निकालना चाहिए। राजा को एक नंबर का जोगी और बहरूपिया होना चाहिए। उसे भाड़े के टट्टू विदेशी सिपाहियों पर कभी निर्भर नहीं रहना चाहिए, प्रत्युत अपने देश के सिपाहियों की विश्वास पात्र सेना रखनी चाहिए। MACHIAVELLI इस बात से अनभिज्ञ नहीं था कि तत्कालीन इटली में विदेशी सिपाही विरोधियों की अपेक्षा अपने मालिकों के लिए अधिक संकट उत्पन्न करते थे। MACHIAVELLI ने राजा को दूसरी शिक्षा यह दी कि उसे दयालु होते हुए भी इस बात पर सदैव ध्यान रखना चाहिए कि कोई उसकी क्षमाशीलता का अनुचित लाभ न उठाए। आवश्यकता पड़ने पर राजा को क्रूर होने से भय नहीं खाना चाहिए। उसका हर प्रकार से यह प्रयत्न होना चाहिए कि प्रजा में उसके प्रति भय और सम्मान की भावना सतत जीवित रहे, पर साथ ही इस बात के प्रति सचेत रहना चाहिए कि लोग इससे घृणा न करने पड़े। आवश्यकता पड़ने पर क्रूरता, विश्वासघात, अनैतिकता, अधर्म आदि सभी उपायों को अपनी सफलता के लिए उसे प्रयोग में लाना चाहिए, क्योंकि उसकी सफलता उसके तमाम साधनों को स्वयं बाद में नैतिक बना देगी। लोगों की घृणा से बचने के लिए राजा को कभी भी उनकी संपत्ति और उनकी स्त्रियों के सतीत्व को हाथ नहीं लगाना चाहिए। इन दोनों कार्यों के न होने पर अधिकांश जनता सुखी और संतुष्ट रहती है।
यदि राजा को प्रजा छिछोरा, नीच प्रकृति का, पर स्त्रीगामी और अस्थिर प्रवृत्ति का समझे तो इससे उसका मान घट जाता है। अतः उसका कर्तव्य है कि वह छल, कपट, हिंसा आदि का प्रयोग करते हुए भी ऐसे कार्य करे जिससे उसकी महानता, उत्साह, गंभीरता और सहनशीलता प्रकाश में आए तथा वह एक सज्जन व धर्मपरायण व्यक्ति की ख्याति अर्जित करे, क्योंकि ऐसी ख्याति उसके नैतिकपूर्ण आचरण को और अधिक प्रभावशाली बना देगी।